Hello everyone, I welcome you all to my official YouTube channel Education Partner. तो आज हम डिस्कस करेंगे old English literature, that is Anglo Saxon literature या Anglo Saxon period भी हम इसको बोल सकते हैं, जिसका टाइम पीरियड था 450 से 1066 एडी। अब इसमें बेसिकली क्या होता है, स्टार्टिंग कहाँ से होती है, जो हमारा इंग्लैंड है, अभी के टाइम पे हम उसको इंग्लैंड बोलते हैं और उस टाइम पे उसको ब्रिटेन बोला जाता था। तो ब्रिटेन के जो इनहेबिटेंट्स थे, मूल निवासी थे, मतलब वहाँ जो लोग रहते थे उनको कैल्स या सेल्स बोला जाता था। हम इसको सेल्स भी प्रोनाउंस कर सकते हैं और हम इसको कैल्स भी प्रोनाउंस कर सकते हैं। और इनको ब्राइटन्स, ब्राइटन्स इस टाइप से भी लिखा जाता है और इस टाइप से भी लिखा जाता है। And Gaels, Scotch, Irish, Welsh, Cornish, ये बहुत सारी वहाँ पे ट्राइब्स, जनजातियाँ रहती थी इंग्लैंड में। लेकिन जो मेल इनहेबिटेंट्स वहाँ के जो थे वो थे सेल्स। अब क्या होता है, जो इंग्लैंड है, ब्रिटेन है, उसमें जो एक जैसे हमारा इंडिया है तो इसमें भारत माता हमारी डाइटी है, वैसे ही वहाँ की जो डाइटी थी वो ब्रिटेनिया थी। दैट इज़ नेक्स्ट है then Romans enter and conquer. फिर क्या होता है कि जो इंग्लैंड था, ओके, इंग्लैंड में क्या होता है, रोमन्स आते हैं, रोमन्स आ जाते हैं इंग्लैंड में और वहाँ पर अपना जो है राज्य स्थापित करते हैं। हर कोई वहाँ आना चाहता था बिकॉज जो इंग्लैंड था, जो ब्रिटेन था, वो एक फर्टाइल लैंड था। वहाँ पर खेती अच्छी होती थी, मतलब हर चीज़, कोई भी वहाँ पे किसी भी टाइप का बिजनेस कर सकता है बिकॉज वहाँ का एनवायरनमेंट अच्छा था, सर्कमस्टांसेस अच्छे थे, सीज़, नदियाँ और जो भी सारी चीज़ें होती हैं वो बहुत अच्छी थी। मेन जो फोकस था वो था फर्टाइल लैंड के ऊपर। फिर क्या होता है कि जो किंग है, then king like Julius Caesar and Claudius attack. देखो सबसे पहले हमें एक ये छोटा सा लर्न है, ये कीवर्ड्स हैं, हमें ये देखने हैं। सेल्स जो थे वो रहे वहाँ पर 55 बीसी तक। उसके बाद रोमन का जो साम्राज्य स्थापित हुआ वो 55 बीसी से 407 एडी। उसके बाद Anglo Saxon इन्वेजन हुआ 407 एडी से 787 एडी, और उसके बाद विकिंग इन्वेजन हुआ और उसके बाद नॉर्मन का जो कॉन्क्वेस्ट था वो बिगिन हुआ। तो अब जो है इंग्लैंड में रोमन आ चुके थे, उन्होंने अपना साम्राज्य स्थापित कर लिया था। अब हम बात करते हैं जैसे इंडिया में जब अंग्रेज आए थे या मुग़ल आए थे तो वो लोग आए थे, उन्होंने बिल्डिंग्स भी बनवाई, मतलब मॉन्यूमेंट्स भी बनवाए थे, बहुत कुछ किया था, मिलिट्री भी इस्टेब्लिश की थी। तो इन्होंने भी king like Julius Caesar and Claudius, उन्होंने इसके ऊपर, इंग्लैंड के ऊपर अटैक किया और सक्सेसफुल टाउन्स बनाए, बिल्डिंग्स बनाई और मिलिट्री एंड पीस को वहाँ पर मेंटेन किया। उस टाइम पे जो लैटिन लैंग्वेज थी वो बहुत ज़्यादा प्रिवेलेंट थी और वहाँ पे क्रिश्चियनिटी आई, और क्रिश्चियनिटी कौन लेके आए थे, सेंट अगस्टाइन वहाँ क्रिश्चियनिटी लेकर आए थे। नेक्स्ट है, अब जो रोमन्स हैं रोमन्स रोम से इंग्लैंड में जाते हैं, ब्रिटेन या इंग्लैंड कुछ भी हम इसको बोल सकते हैं, और वहाँ पे अपना कॉन्क्वेस्ट करते हैं, अपना राज्य स्थापित करते हैं और सेल्ट्स को बाहर भेजने लगते हैं। अब जब दूसरे देश का किसी देश पे राज्य हो जाएगा तो ऑब्वियस सी बात है वो लोग तो जाएंगे, कोई भी स्लेव बन के रहना तो कोई भी खुश नहीं है ना, कोई भी स्लेव बन के रहेगा। तो वो स्कॉटलैंड, आयरलैंड, चारों तरफ जो जगह थी वो वहाँ जाने लगे। अब क्या हुआ, रोमन्स रोम को छोड़ के इंग्लैंड आ चुके थे, तो रोम के ऊपर अटैक्स होने स्टार्ट हो गए। अब रोम के ऊपर अटैक होने स्टार्ट हो गए तो रोमन्स ने बोला कि हम ऐसे मतलब इसका क्या ही करेंगे, ऐसे किंगडम का क्या ही करेंगे जब जो हमारा ओरिजिनल किंगडम है उस पर किसी ने अटैक कर दिया तो हमें ये किंगडम नहीं चाहिए। तो फिर क्या होता है, जो रोमन्स हैं वो रोम में वापस चले जाते हैं, किस चीज़ के लिए, अपनी कंट्री को सेव करने के लिए। अब रोमन्स जो हैं वो रोम चले जाते हैं। उसके बाद क्या होता है, जो ये ब्राइटन्स है यानी ब्रिटेन है, इंग्लैंड जो है, उस पर जो पिक्ट्स हैं वो अटैक करते हैं। पिक्ट्स जो हैं वो कॉन्टीन्यूसली इस पर अटैक्स करते रहते हैं। इसी बीच ब्रिटेन पे एक अटैक होता है जिसको बोलते हैं जर्मेनिक अटैक, और ये किया था जर्मेनिक इन्वेडर्स ने, जो कि विजिगोथ्स ने किया था, ये भी एक ट्राइब थी। उसके बाद जो पिक्ट्स हैं वो कॉन्टीन्यूसली इंग्लैंड के ऊपर अटैक करते हैं, रोमन्स रोम वापस चले जाते हैं और सेल्ट्स जो लोग हैं वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। और ये पिक्ट्स जो हैं ये स्कॉटलैंड से है और आयरलैंड की एक ट्राइब है। तो Roman have left England to save their helpless Rome in 407 AD, वो लोग रोम चले जाते हैं। अब जो सेल्ट्स को हेल्प चाहिए कि हमारे ऊपर बहुत ज़्यादा अत्याचार हो रहा है, ये लोग हमें बहुत ज़्यादा टॉर्चर कर रहे हैं और कॉन्टीन्यूसली अटैक कर रहे हैं, हमारे पास सेफ्टी के लिए कुछ भी नहीं है, तो उनको कुछ चाहिए, कोई ट्राइब्स चाहिए सेव कर, अपनी कंट्री को सेव करने के लिए, सेफ्टी के लिए। तो वो बुलाते हैं। देन जो सेल्ट्स हैं वो जूट्स, एंजल्स एंड सेक्शंस, इन तीन ट्राइब्स को अपनी कंट्री की सेफ्टी के लिए अपने, अ, ब्रिटेन में बुलाते हैं। और ये जो तीनों ट्राइब्स होती हैं ये सी रूट्स के थ्रू यहाँ पर ब्रिटेन में चली जाती हैं। जूट्स, एंजल्स एंड सेक्शंस ये जर्मेनिक ट्राइब्स हैं। Come to defend England and these tribes called by Britain. ये इंग्लैंड को डिफेंड करने के लिए आती हैं और इन ट्राइब्स को किसने बुलाया है, ब्रिटेन्स ने, मतलब सेल्ट्स ने खुद बुलाया है अपनी कंट्री को सेव करने के लिए। फाइनली क्या होता है कि जो रोमन्स हैं वो रोम में चले जाते हैं और एंजल्स, जूट्स एंड सेक्शंस जो है वो इंग्लैंड में, ब्रिटेन में आ जाते हैं अपनी कंट्री को सेव कर, मतलब उनकी कंट्री को सेव करने के लिए। उसके बाद हमें पता होना चाहिए कि सेक्शंस कौन थे, एंजल्स कौन थे और जूट कौन थे। सेक्शंस जो थे वो जर्मन डच थे, ओके। एंजल्स जो थे साउदर्न डेनिश थे, मतलब डेनमार्क से थे, और जूट कौन थे वो नॉर्दर्न डेनिश थे, डेनमार्क से।
अब क्या होता है कि अब रोम चला गया तो सेल्ट्स ने उन्हों, उन्हें बुलाया अपनी सेफ्टी के लिए, लेकिन जो ये लोग हैं इनके मन में एक लालच आ जाता है एंजल सेक्शन और जूट्स के मन में कि इतनी फर्टाइल लैंड है तो हम इनकी सेफ्टी क्यों करें, क्यों ना हम यहाँ पे अपना किंगडम बना लें। तो फिर क्या होता है कि ये लोग जो हैं वो सेल्स को भगा देते हैं, सेल्स को यहाँ से भगा देते हैं because Britain was fertile land. Britain जो था वो फर्टाइल लैंड था और हर कोई वहाँ बिजनेस करना चाहता था, हर कोई वहाँ रहना चाहता था। जूट्स जो हैं वो वापस अपनी कंट्री चले जाते हैं। अब कौन बचता है? एंगल्स, सॉरी एंजल्स और सेक्शंस। एंजल्स और सेक्शन बचते हैं, इसलिए इस पीरियड को बोला जाता है Anglo Saxon period. Now Angles and Saxons ये दोनों ब्रिटेन में रहने लगे थे, सेल्ट्स को अपना स्लेव बना ले, बनाने लगे थे। तो उसके बाद क्या हुआ कि किंग आर्थर जो है इन्होंने इंग्लैंड को डिफेंड किया Anglo Saxon से, और ये सो जो सारी नॉलेज हमें मिलती है वो जोफ्री और मोनमाउथ से मिलती है। और इस टाइम के एक बहुत ही फेमस राइटर रहे हैं जिसको हम आगे डिस्कस करेंगे, वो है वेनरेबल बीट। और इन्होंने एक वर्क लिखा था, बहुत ही फेमस वर्क है, हिस्ट्री ऑफ इंग्लैंड। अब क्या होता है कि इस किंगडम में, मतलब ये जो इंग्लैंड था, यहाँ पर फोर डायलेक्ट्स थी बहुत ज़्यादा फेमस थी, जो कि सेवन किंगडम्स में थी। तो इसमें जो फेमस फेमस हैं वो सिर्फ चार ही किंगडम्स हैं जिनको हम डिस्कस करेंगे। फर्स्ट है नॉर्थम्ब्रिया। नॉर्थम्ब्रिया जो है वो लिटरेरी पावरफुल था, मतलब वहाँ पे लिटरेरी बहुत ज़्यादा थी। और यहाँ की जो डायलेक्ट थी वो थी द नॉर्थम्ब्रियन, और ये नॉर्थ ईस्ट ऑफ इंग्लैंड में था। नेक्स्ट है मर्शिया। मर्शिया जो था वो पॉलिटिकली बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग था, यहाँ की डायलेक्ट थी द मर्शियन, और ये था between the Humber and Thames river. Thames river हमने टी एस इलियट की और थॉमस की पोएम के बारे में बहुत ज़्यादा सुनी होगी। उसके बाद है वेसेक्स। वेसेक्स जो है वो मोस्ट इम्पोर्टेंट प्लेस जो है इंग्लैंड का वो रहा है वेसेक्स। मोस्ट पावरफुल प्लेस भी है, मोस्ट इम्पोर्टेंट भी है, डायलेक्टली पावरफुल था। और जो इसकी डायलेक्ट थी वो वेस्ट सेक्शन डायलेक्ट थी, जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट डायलेक्ट है इस पीरियड की। उसके बाद है कैंट। कैंट जो है यहाँ की जो डायलेक्ट थी वो कैंटिश थी, और ये जूट्स की बोली थी, मतलब जूट्स की डायलेक्ट थी, डायलेक्ट थी। और जो क्रिश्चियनिटी थी वो सबसे पहले इंट्रोड्यूस की गई थी कैंट में 597 में। अब बात करते हैं वेसेक्स की। वेसेक्स का जो किंग है वो है किंग एल्फ्रेड द ग्रेट, 1887 से 1899 ये किंग ऑफ इंग्लैंड है। और एक जो डेट हमें याद रखनी है वो डेट है 1066 एडी। इसमें क्या होता है, नॉर्मन कॉन्क्वेस्ट बिगिन हो जाता है। ये हम अभी डिस्कस करेंगे कि वो कैसे स्टार्ट होता है। जो नॉर्वेंस थे, नॉर्वेंस ने अटैक किया इंग्लैंड के ऊपर, और उस टाइम पे जो किंग थे वो एल्फ्रेड द ग्रेट थे। तो इस बैटल को बोला जाता है बैटल ऑफ स्टैमफोर्ड इंग्लैंड। इसमें किंग एल्फ्रेड जो है वो इंग्लैंड को बचा लेते हैं नॉर्वेन के अटैक से। उसके बाद यहाँ पर क्या होता है कि विद इन थ्री वीक्स दोबारा से अब जो नॉर्वेन्स का था वो इंग्लैंड के साथ वॉर चल रही थी। इसी बीच क्या होता है, विलियम ऑफ नॉर्मैंडी फ्रांस, मतलब फ्रांस के ये विलियम हैं नॉर्मैंड नाम के प्लेस के, ये इस चीज़ का फ़ायदा उठा देते हैं और इंग्लैंड पे अटैक कर देते हैं। इंग्लैंड की और नॉर्वे की चल रहा है, वॉर चल रहा है, ये जो नॉर्वे है इंग्लैंड पे अटैक कर देता है, लेकिन जो किंग अल्फ्रेड द ग्रेट हैं वो इसको बचा लेते हैं, डिफेंड कर लेते हैं, लेकिन फ्रांस इसी चीज़ का फ़ायदा उठाता है और इंग्लैंड पे अटैक कर देता है। अब जो है उस टाइम पे किंग अल्फ्रेड द ग्रेट के टाइम पे जो है वो उनके साथ फाइट करते हैं, लेकिन उसके बाद 1899 के बाद जब फ्रांस उसके ऊपर अटैक करता है इंग्लैंड के ऊपर, तो उस टाइम इंग्लैंड के जो किंग होते हैं वो हैरोल्ड होते हैं और जो विलियम है वो उनको हरा देते हैं और ख़ुद वहाँ के जो है राजा बन जाते हैं ट्वेंटी फोर्थ ऑफ दिसंबर को। अब हम इस टाइम का जो है वो literature देख लेते हैं, Anglo Saxon period का literature. इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट पोइट्स जो हैं वो थ्री पोइट्स रहे हैं, कैडमन, साइनवुल्फ एंड एल्डेलम। अब जो कैडमन है उनका जो फेमस वर्क है वो है hymn, oldest poem in English. ये जो हिम है ये ओल्डेस्ट पोएम है इंग्लिश के, ये सेवेंटी सेवन्थ सेंचुरी के राइटर हैं, सेक्शन एज के मिल्टन भी बोला जाता है और ये प्रीडिसर हैं चोसर के। प्रीडिसर का मतलब होता है कि उन्हीं के पोजीशन पे जिसको देखा जाए, जैसे चोसर को उस चोसर एज की पोजीशन पे देखा जाता था, वैसे ही Anglo Saxon period में कैडमन को एज ए चोसर देखा जाता था। नेक्स्ट है हमारे पास साइनवुल्फ। साइनवुल्फ के फेमस थ्री वर्क्स हैं Juliana, Ellen and Christ Second. इनको भी चोसर का प्रेडिसर बोला जाता है। नेक्स्ट है एल्डहेलम। ये इनके जो वर्क होते थे वो मेनली ऑरली होते थे, तो कोई ऐसा फेमस वर्क नहीं है, इनका सिर्फ नाम ही हमें याद रखना है। नेक्स्ट है उस टाइम पे जो पोइट्री थी वो राइम में नहीं लिखी जाती थी, पोइट्री की कोई राइम नहीं होती थी, बट टर्म्स होती थी जो कि फोर फेमस टर्म्स थी, alliteration, repetition, four beat and caesura. ये फोर टर्म्स थी जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी। अब बात करते हैं अल्फ्रेड द ग्रेट के। अल्फ्रेड जो एक किंग थे तो इनको द ग्रेट क्यों बोला जाता था? ये वेसेक्स के किंग थे क्योंकि ये न्यू इंग्लिश लैंग्वेज के डेवलपर थे, जो इंग्लिश लैंग्वेज को लाए थे। ugcnet में ये क्वेश्चन काफ़ी बार रिपीट हो चुका है और अभी भी इसके चांसेस हैं। जो इंग्लिश लैंग्वेज को लाए थे वो अल्फ्रेड द ग्रेट थे। उसके बाद है ये ओल्ड इंग्लिश लैंग्वेज जो है, मतलब जो ओल्ड इंग्लिश लैंग्वेज थी वो बहुत ज़्यादा एक्चुअल में वो इंग्लिश थी ही नहीं, वो फ्रेंच और जर्मनी थी, क्योंकि उस टाइम जर्मन और फ्रेंच का ही बहुत ज़्यादा बोलबाला हम बोल सकते हैं उसको, वो था। तो ये फर्स्टली इंग्लिश लैंग्वेज को लाए थे, डेवलपर भी हैं और ट्रांसलेटर भी हैं, क्योंकि ये वर्क्स को इंग्लिश में ट्रांसलेट करते थे।
अब रोमन्स जो है वो जर्मन लैंग्वेज का यूज़ करते थे, जो कि मतलब बहुत ज़्यादा हार्ड थी, लोगों को समझ नहीं आती थी और इतनी अच्छी भी नहीं थी वो लैंग्वेज। तो उस टाइम पे अल्फ्रेड द ग्रेट जो हैं वो वर्क्स को इंग्लिश में ट्रांसलेट करते थे, इसलिए ये बहुत ज़्यादा फेमस डेवलपर रहे हैं और साथ ही साथ ट्रांसलेटर भी ये रहे हैं। नेक्स्ट है मोस्ट इम्पोर्टेंट हिस्टोरियन वर्क जो रहा है वो है Ecclesiastic History of English People by Venerable Bede. Venerable Bede का हम पहले बता चुके हैं कि इसका फेमस वर्क पढ़ेंगे, तो ये वेनरेबल बीड का बहुत ही फेमस वर्क है Ecclesiastic History of English People, और इसको ग्रेट क्रॉनिकल भी बोला जाता है। ये ग्रेट क्रॉनिकल है बिकॉज क्रॉनिकल्स में कोई भी इंटरप्रिटेशन नहीं होता है, कोई भी शो ऑफ नहीं होता है, इसमें जो एक्चुअली में चीज़ होती है हमें वही दिखाई जाती है। अब इस टाइम की जो फाइव फेमस मैन्यूस्क्रिप्ट्स रही हैं, मैन्यूस्क्रिप्ट जो ओरिजिनल होती हैं, जो किसी चीज़ की कॉपी नहीं होती हैं और जो आ, मतलब रिटर्न बाय हैंड, जो हाथों से लिखी जाती हैं। द जूनियस मैन्यूस्क्रिप्ट फर्स्ट है, also known as Caedmon manuscript, इसको कैडमन मैन्यूस्क्रिप्ट भी बोला जाता है। ये कलेक्शन ऑफ पोएम्स है जिसमें बिब्लिकल नैरेटिव्स हैं। तो इसको मतलब इसमें चार चीज़ें हम देख सकते हैं। The first and longest is of Genesis. Genesis मतलब किसी चीज़ के बर्थ को लेकर, और ये बिब्लिकल के बारे में है तो ऑब्वियसली बात है बाइबल का ही जो बर्थ हुआ था, कैसे क्या हुआ था। फिर Exodus, Daniel, Christ and Satan, ये चार चीज़ें ही हमें इसमें याद रखनी है, और ऑल्सो नोन एज, बस ये तीन चार चीज़ें ही हमें इसमें याद रखनी है, ज़्यादा कुछ नहीं करना है। इसके बाद है एक इम्पॉर्टेंट मैन्यूस्क्रिप्ट द एक्सटर। ये एक एंथोलॉजी है। एंथोलॉजी वो होती है मतलब वो कलेक्शन ऑफ राइटिंग्स होता है जो सब्जेक्ट तो जिस चीज़ का सेम होता है लेकिन वो डिफरेंट डिफरेंट ऑथर्स ने लिखा होता है। ये एक्सेटर कैथेड्रल में लोकेटेड थी, इसलिए इसका नाम एक्सेटर है, और it contain series of poems, ये इसकी पोएम्स हैं और शॉर्ट पोएम्स भी ये मिली हैं जिसमें एलिजियक है, मतलब सैडनेस हम इन चीज़ों में देख सकते हैं। नेक्स्ट है Vercelli book. Vercelli book contains poetry and prose, ये दोनों कंटेन करती है, पोएट्री भी एंड प्रोस भी। और एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पोएम जो रही है वो रही है ड्रीम ऑफ द रूड, और ये फर्स्ट ड्रीम विजन भी रहा है, फर्स्ट ड्रीम विजन। नेक्स्ट है द बिवोल्फ मैन्यूस्क्रिप्ट। इसको हम ब्रिटिश लाइब्रेरी कॉटन भी बोलते हैं और द नॉवेल कोडेक्स भी बोलते हैं। ये इन चारों में से कोई भी नाम इसका आ सकता है। ये पोएट्री और प्रोज दोनों कंटेन करती है और टिपिकली ये डील करती है मॉन्स्टर थीम्स के साथ, ये डील करती है इंक्लूडिंग बिवोल्फ। बियोवुल्फ एक भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्क रहा है जिसको इंग्लिश नेशनल एपिक भी बोला जाता है और ये थर्टी थाउजेंड वर्ड्स में रहा है। नेक्स्ट है Bede's Ecclesiastic History of the English people. अगर ये वर्क ना होता तो जो भी हमने इंफॉर्मेशन पढ़ी है उस इंफॉर्मेशन की हमें कुछ भी जानकारी नहीं होती। सब कुछ इस वर्क ने बताया है all about history of England. इसमें इंग्लैंड की पूरी की पूरी हिस्ट्री है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वर्क है बियोवुल्फ, जो कि ओल्डेस्ट इंग्लिश एपिक है, हीरोइक एपिक है और ऑल्टरनेटिव वर्स में लिखा गया है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और अगर same series history of English literature आपको चाहिए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। Thank you.